नमस्कार दोस्तों, आज की जो हमारी लर्निंग होगी वो लर्निंग एक IPO के ऊपर होगा। रिसेंटली IPO आया था ना, उस IPO के ऊपर आखिर मार्केट में क्या हुआ, जो इसकी जो IPO की प्राइस थी लिस्टिंग के बाद की बात करूं तो एक लगातार गिरती हुई नज़र आती है। इसकी कहावत है ना, कई बार सपोर्ट लेवल कौन सा आकला आकलन करूं शायद ये समझ नहीं पाते हैं और सब के सब यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग में लगे हुए। क्या एक पैनिक बनाना बनाने का प्रयास है या मार्केट कुछ अलग रिएक्शन के साथ पोटेंशियल की तरफ भागने का प्रयास करा। कंपनी का नाम है Kross Ltd. और आखिर Kross Ltd करती क्या है दोस्तों? देखा जाए तो Kross Ltd एक पार्ट्स बनाती है। पार्ट्स में बहुत सारा पार्ट्स और टूल्स का बात करें, कुछ मशीनरी आइटम की बात करूं तो यहाँ पे देखा गया कि इनका टेलर्स से रिलेटेड पार्ट है, जैसे ट्रैक्टर्स में यूज होने वाले, ट्रक में यूज होने वाली कंपोनेंट्स को लेकर के, या फिर जो टेलर्स की पार्ट्स होती है बड़ी बड़ी ट्रक्स और व्हीकल्स को लेकर। साथ में इनकी एक मशीनरी भी बनाती है कंपनी। और अपनी प्रेजेंस की बात यदि देखा जाए तो ये कहती है जो इनकी प्रेजेंस में आ, शायद इंडिया से बाहर भी इनका कुछ कामकाज चलता है, तो कहती है आ, बिल्कुल कहती है डायमंड्स डिमांड को लेकर कहती है कि high degrees of the accuracies की बात करती है। कंपनी का नाम है Cross और इस कंपनी को देखा जाए तो ये इसका ऑफिस कहाँ की आती है, झारखंड का ऑफिस आता है। मतलब ये समझ में आया कि झारखंड में से कंपनी जो IPO लेके आई थी, किसके थ्रू वो IPO लेके आई थी मेन पोर्टल में, जो मेन, और IPO में कितना क्या इन्वेस्टमेंट करके लेके आई थी, क्या डिमांड थी, इसको लेकर के इस पर हम चर्चा करें तो इसमें हमारे सामने डिटेल ये निकल के आती है जो मैन्युफैक्चर ऑफ द टेलर्स और उसको सस्पेंशन को लेकर के या इस तरह के आइटम्स को लेकर के कंपनी काम 500 करोड़ की इनको फंड की ज़रूरत थी, तो उन्होंने मार्केट से फंड लिया 500 करोड़ का। और लेने के बाद मार्केट में क्या हुआ, कुछ पार्ट को समझिए। IPO आई मार्केट में 240 के रेंज में, 500 करोड़ का मार्केट में इनका इशू साइज का मार्केट से पैसा फंड लेना था। जब लिस्टिंग होती है तो लिस्टिंग में कोई भी प्राइस मूवमेंट नहीं होती, सेम प्राइस के आसपास लिस्टिंग हो जाती है, ना कि इनकी IPO की। आज के टाइम में देखा जाए तो IPO की प्राइसेस से भी मार्केट एक गिरावट में, हम हमने एक स्टार्टिंग में कहा था, पर बहुत पहले की बात है जब हमने स्टार्ट किया था इसको, एक IPO जो आपको अमीर भी बनाता है और एक IPO आपको गरीबी भी तरफ ले जाता है। तो आखिर IPO से कितना कमाए कितनों का गवाए, इस पे हमने चर्चा किया था, बहुत पहले की बात। दोबारा इसी स्टॉक को लेकर के हम चर्चा करेंगे, जो कंपनी फिलहाल ऐसा क्या पैदान बन, बनती है जो आगे चल के कुछ ग्रोथ लेवल हो।
फिलहाल यहाँ पे बुक वैल्यू वैसे तो नहीं कहता, हम कुछ पार्ट को समझ लेंगे तो शायद कुछ क्लैरिटी निकल के आ जाएगी। 208 का फिलहाल मार्केट प्राइस कहती है और इंडस्ट्रियल की बाकी सेक्टर बाकी दुकानों से बेहतर कहती है, जो नहीं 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 वो उससे ज़्यादा नहीं है हमारे यहाँ भीड़। अभी हमारे यहाँ भीड़ नियर अबाउट उससे बीस परसेंट के आसपास टूटा हुआ है नजर यही आंकड़ा देता है। और यदि बीस परसेंट मार्केट इनके पीछे चलती है तो शायद ये कह सकते हैं कि दो सौ से बीस परसेंट चल भी जाए तो शायद तो दो ढाई सौ रुपये तक आ सकता है कंपेरिजन विद द सेक्टर के। लेकिन सवाल ये भी आता है कि किस सेक्टर से इसको कंपेयर किया जाए, इसके लिए शायद इसके लिए बेटर हो सकता है कि किस पार्ट से सबसे ज़्यादा रिवेन्यू आती है उससे शायद कंपेयर करना बेहतर हो सकता है। और जिस अकॉर्डिंगली इसमें गिरावट का संकेत चल रहा है, इसमें प्रमोटर की होल्डिंग सिक्सटी सेवन परसेंट की है, फेस वैल्यू पाँच के अकॉर्डिंग देखा है तो करीब आठ रुपये के आसपास अर्निंग कर, और आर ओ सी काफ़ी अच्छा रहा है, आर ओ भी काफ़ी अच्छा है। फंडामेंटल का कुछ पार्ट को देखने से लगती है कि इनके पास फंडामेंटल ठीक ठाक है, ऐसा तो नहीं कि मार्केट में इनकी करंट मार्केट की IPO प्राइस को हायर वैल्यू पे बेचा गया, जैसे कि काफ़ी सारी कंपनी करती भी है, जैसे करंट रेशियो के बाद 1.36 का कहता है, और इसी को हम समझते हुए समझने के प्रयास करेंगे तो आखिर इसमें क्या सब हुआ और क्या चाहती है। यहाँ पे कुछ डेटा की तरफ हम चलते हैं, मूव करने के प्रयास करते हैं और तो हमारे सामने कुछ कंक्लूजन निकल के आ जाए तो शायद बेटर हो सकता है। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, मार्केट में डिप करने के पीछे कुछ कारणों को समझते हैं। इनका ये देखने को मिला कि जब मार्केट में लिस्टिंग हुई तो मार्केट में वॉल्यूम जो था तगड़ी आई लेने और देने को लेकर, और उस उसी पोजीशन में पता चला जिसका जो डीप था वो ज़्यादातर प्रेशर कहाँ पे था, बिकवाली की तरफ। अक्सर होता है जब IPO में लोग पैसे लगाते हैं, केवल IPO गेन को लेकर लोग निकल जाते हैं। हो सकता है ऐसा बात सिचुएशन से चल रही हो, जबकि इनका फंडामेंटल्स के कुछ पार्ट को समझें तो इनके पार्ट जो है वो कहती है कि इनका सेल्स को लेकर के क्या साल बनाती है, कहती है जून तक के डेटा बेसिस में तो सस्टेन कर पा रही है, जबकि प्रॉफिट का आंकड़ा कहती नहीं नहीं नहीं, हम उतना लेवल पे अभी तक बने नहीं, क्योंकि इनका पार्ट और इनका पार्ट नियर अबाउट कह सकते हैं कि कम ही रहा, इस हिसाब से भी ये नहीं बना था सेल्स जून के डेटा। जबकि ईयर एंड ईयर बेसिस में समझ में यह आ पा रही जो कंपनी के पास जो रिजल्ट था काफ़ी इंक्रीज करती हुई नज़र आती है टाइम टू टाइम, मतलब सेल्स लगातार बढ़ रहा है, कोई कमी नहीं था। कह सकते हैं कि फंडामेंटल के उन पार्ट में उनका एक योगदान है कि इनका सेल्स और साथ में प्रॉफिट भी दिन बाय दिन, साल दर साल, quarter of quarter, year of year यहाँ पे बढ़ती हुई नज़र आती है। इसी के अकॉर्डिंग यदि इन पार्टों को समझे तो शायद ईपीएस है गिरा हुआ ईपीएस की बात करते हैं, क्योंकि ईपीएस क्या था पहले, नंबर ऑफ शेयर कम था, मार्केट में जब इस लेके आए नंबर ऑफ क्या हुआ, शेयर ज़्यादा हुआ, तो इसके हिसाब से ईपीएस हुआ कम हो गया। अब देखिए यहाँ पे प्रॉफिट के पार्ट को लेकर के हम हमेशा कुछ डिस्कस करते रहते हैं। भाई ये क्या था जो क्या उन्होंने कंपनी ने अपनी तरफ से बुक तो नहीं कर दिया सेल्स दिखा करके, सेल्स को डमी बुक करके। इसके लिए पता चलना चाहिए कि आखिर पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और पैसा नहीं आ रहा तो कितने दिन के लिए, कितने फरा हुआ रिस्क में। तो कंपनी में क्या हुआ, कंपनी में देखा कि नया कैपिटल इंट्रोड्यूस किया और उन्होंने 500 करोड़ का मार्केट से फंड रेज करने की बात किया और यहाँ पे कितना आया, क्यों आया इतना, उसके प्रति कुछ कारण है। बैलेंस शीट में उन पार्टों को देखा गया जहाँ पे केवल और केवल फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग, और वो उन्होंने दर्शा दिया। दूसरे तरफ इनकी लायबिलिटी काफ़ी बढ़ा लिया। लायबिलिटी बढ़ाने के बाद कंपनी में क्या हुआ, फिलहाल यहाँ पे देखने को मिलती है, जो मैं इसको मानूँ 200 करोड़ के आसपास का, उससे ज़्यादा इनका क्या कहता है एसेट्स है, अर्थात बुक वैल्यू तो पॉजिटिव रिएक्शंस के साथ कर रही है। आखिर इसमें भी कुछ सवाल और हैं, और वो सवाल क्या कहता है, समझने की बात यह है जो क्या उधार भी उन्होंने बुक कर, यहाँ पे आकर के एक बहुत लंबे से लगता है कि पिटवाई हो गया। हमने कहा ना आशंका ज़ाहिर किया था ना, कहाँ पे, यहाँ पे वो आशंका ये था जो भाई अब केबल और केबल चार्ट, ये जो ग्राफ, ये जो क्या कहते हैं इसको, समरी डेटा है, इसको बेस मान के यदि हम कुछ भी एक्शन लेते हैं शायद वो कंक्लूजन नहीं निकल पाता है जो हम निकालने के प्रयास में लगे। इसीलिए हमें क्या करना पड़ता है, आर टू आर को समझना पड़ता है तो आखिर रिस्क जो है कंपनी में वो कितनी रिस्क है, और ये सब डिपेंड कहाँ से करता है। भले प्रॉफिट में आप कुछ भी डम्मी डाल के प्रॉफिट बुक कर लो, लेकिन हकीकत तो मैं आपको बैलेंस शीट दिखाएगा। कई बार ऐसा भी है जहाँ पे बैलेंस शीट को इतना वेल मेंटेन कर दिया जाता है तो आपको कुछ समझ नहीं आता है, लेकिन कुछ जगह पे ऐसी चीज़ मिल जाती है जहाँ पे समझना आसान हो जाता है। तो कंपनी ने बयां किया जो हमारे पास 110 करोड़ का उधार है। जब हमारे सामने 110 करोड़ की उधार की बात निकल जाती है तो फिर दो तीन सवाल निकल के आ जाते हैं। कैसे पता है? पहला नंबर 620 करोड़, दूसरा नंबर 110 करोड़ और तीसरा नंबर की बात कर रही है 45 करोड़।
ठीक है, इन तीनों नंबर को आप आकलन ये आपस में तो किससे कौन सा मैच कर पा रहा है और किसका कितना परसेंटेज है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, इससे ये पता चलता है कि जो टोटल सेल्स किया कंपनी ने उसके कारण इनका मार्केट में उधार कितना परसेंटेज रहा और उस उधार वाले में जो नेट प्रॉफिट मार्जिन उन्होंने दिखाया उसका क्या रेशियो। इन तीनों नंबर को देखेंगे तो सब तो लगता है कि अच्छा यहाँ तो चिंता की बात है, लेकिन कहाँ से कितने दिन के लिए चिंता रहेगी ये दिखाएगा आपको रेशियो। और वो ये कहता है कि चिंता है, लेकिन चिंता करीब पैंसठ दिन के लिए है, जो कि इसमें लास्ट दो साल में इनमें होना चाहिए था, लेकिन इसके बजाय सेल्स को ध्यान देते हुए इम्प्रूवमेंट नहीं किया गया यहाँ पे, अर्थात उन्होंने इसके सेल बुकिंग मानते हुए आगे की। मैं दोस्तों किसी भी स्टॉक को लेकर, किसी भी फाइनेंशियल प्रोडक्टिविटी को लेकर के हमारे तरफ से कोई भी ट्रेडिंग और एडवाइजरी की कोई हेल्प या बात नहीं रखी जाती है। ओनली एज ए लर्नर, यदि उस वीडियोस में, इस लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू में वैल्यू एडिशंस मिलता है तो आप हमारी चैनल वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, अदरवाइज आप लीव कर सकते हैं। हम यहाँ पे कंप्लीटली Study की बात करते हैं, डिटेल्ड की बात करते हैं, विदाउट कोई टिप्स। आखिर समझना ज़रूरी ये है कि कंपनी में और क्या हुआ जिसकी वजह से सेंटीमेंट इनका लगातार प्रेशर्स चल रहा है बिकवाली का, और रुकने का नाम नहीं है। यदि रुकने का नाम होता तो शायद कुछ वजह हो सकती थी, क्या ये आगे करके कुछ बना के देगा या नहीं। जहाँ पे निवेशकों की बात करें तो एक लाख इक्कीस हज़ार के आसपास के निवेशक, और इसमें बल्क डील भर भर के हुआ है, उसमें की बात एक कहावत है। एफ आई डी आई भी अपनी पोजीशन लेके बैठे हैं, पब्लिक के पास भी सोलह परसेंट होल्डिंग कहती है। और यहाँ जैसे चर्चा होती है ना एफ आई डी आई को लेकर के, एक और चर्चा होना चाहिए कि अब बाकी कौन सी कंपनी है जिनके पास सबसे, तो डी आई में कोटक महिंद्रा है जिनके पास फंड, को लगता है कि हाँ आगे चल कर के इम्प्रूवमेंट है या आगे चल कर के वो भी बेच कर निकल जाएंगे, ये तो जब मार्केट में वॉल्यूम आएगा, बल्क लगेगा तभी पता चलेगा, अदरवाइज नहीं पता चलता। ये कुछ आंकड़ा की बात किया जाए तो इसमें कंपनी में ये सेल्स को लेकर कहती है कि लगातार इंक्रीज करती है, प्रॉफिट उसके कई गुने से बढ़ती है। स्टॉक की प्रोसीजर इसलिए नहीं आती क्योंकि अभी एक साल का पुराना डेटा हुआ नहीं है, सपोर्ट देती है। और ये भागना चाहिए था इसके बेसिस पे, इसके बेसिस पे, इसके बेसिस पे, लेकिन भाग नहीं रहा। इसके पीछे कारण ये हो सकता है तो इसका जो वैल्यू था वो क्या हायर वैल्यू के ऊपर उन्होंने लिस्टिंग, जो कि निचले लेवल पे आने के बाद दोबारा चलने के लिए, हमने समझने का प्रयास किया कंपनी में और इसको क्या किया, पार्ट ऑफ व्यू के तौर पे Kross Limited के बारे में डिटेल्ड समझने का प्रयास किया है। और यहाँ पे वॉल्यूम और लो वॉल्यूम को लेकर के देखा, लो वैल्यू फाइनेंशियल रिजल्ट को लेकर देखा गया और उन्होंने कहा कि हमारे पास ये सब डेटा अवेलेबल और ये उन्होंने अपडेट बना के यही कंपनी को लेकर हमने अपडेट समझने का प्रयास किया। दोस्तों इससे कंक्लूजन क्या निकलता है? कंक्लूजन इसमें ये निकल पाता है इस चार्ट के इस बेसिस पे, जो यह तो पहले वैल्यू जिसको हाई रेंज में क्या किया गया, IPO लेके आया गया। दूसरी बात, जो कंपनी में इस तरह की गिरावट है उसके पीछे गोल्डन रूल को समझिए हमेशा। यदि यहाँ पे लिया किसी ने और नहीं बेच पाया, बेचना चाहिए, अदरवाइज पोर्टफोलियो में रखे रखे उनकी वैल्यूएशन क्या दिखेगी, गिरावट दिखेगी। और यदि वो निकल गया वहाँ से, उसके बेसिस पे क्या हो सकता है, में एक रिस्क रख करके और यहाँ पे एक सस्टेनेबिलिटी प्राइस के आसपास जिसको रेजिस्टेंस कहते हैं, वहाँ पे अच्छा मिलता है तो उसको करके निकाला जा करके दोबारा विंटर किया जा सकता है। लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से यही समझने का प्रयास किया। मिलते हैं कुछ नई Study के साथ, नई कंसेप्ट के साथ। तब तक के लिए हमने IPO में देखा जो कौन सी कंपनी से कितना पैसा मिला और क्या IPO अमीर बनाया या आपको उसी लेवल पे आके छोड़ दिया जिस लेवल नहीं मिली। ऑलमोस्ट ये देखा गया कि करीब चौदह परसेंट की गिरावट ही दर्ज करती है जो कंपनी 500 करोड़ मार्केट फंड लेके आई अपनी बिजनेस डेवलपमेंट, आखिर बिजनेस से होने वाले फायदे का हमने चर्चा को क्लियर करने का प्रयास किया है। मिलते हैं कुछ नई Study के साथ, तब तक के लिए enjoy and thank you so much.